Australia के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए 16 सदस्यीय नई भारतीय टीम का ऐलान, कप्तान Rohit Sharma और श्रेयस अय्यर हुए बाहर। जी हां दोस्तों, video शुरू होने से पहले video को जल्दी से लाइक कर दें। 17 मार्च 2023 से भारतीय टीम 3 मैचों की वनडे सीरीज में ऑस्ट्रेलियाई टीम की मेजबानी करेगी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 3 मैचों की वनडे सीरीज के लिए भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने टीम इंडिया के स्क्वाड का ऐलान कर दिया है, लेकिन बॉर्डर गावस्कर टेस्ट सीरीज के दौरान एक खिलाड़ी चोटिल हो गया है, जिसके बाद उस खिलाड़ी का वनडे सीरीज में खेल पाना मुश्किल लग रहा है। वहीं सीरीज के पहले वनडे में Rohit Sharma पारिवारिक कारणों से टीम में नहीं होंगे। बता दें कि पहले वनडे में Rohit Sharma कुछ पारिवारिक कारणों से टीम से बाहर रहेंगे। ऐसे में उनकी जगह हार्दिक पांड्या पहले वनडे में टीम इंडिया की कप्तानी करते दिखेंगे। साथ ही इस सीरीज में श्रेयस अय्यर के खेलने पर अभी संशय बना हुआ है। दरअसल श्रेयस को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथे टेस्ट में पीठ में दर्द की शिकायत सामने आई थी, जिसके बाद बीसीसीआई की मेडिकल टीम ने उन्हें अस्पताल रेफर किया था। टीम इंडिया में आपका फेवरेट खिलाड़ी कौन है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट video में।